प्रस्तुत है शरीर की संरचना पर कुछ विचार। शीर्षक है, अजब तेरी कारीगरी रे करतार। हे भगवान, हमने ऐसी कौन सी तपस्या की या ऐसा कौन सा परोपकार किया या कोई दान धर्म किया जो हमें इतना अनमोल हीरे जैसा जन्म दिया? शरीर की संरचना का कोई अंत ना पार। सिर के बालों से लेकर पैर के अंगूठे तक निरंतर रक्त वाहिनियां चलती है। न जाने ऐसे कितने पावर वाले दो कैमरे फिट कर दिए जिससे सारी सृष्टि को देख सकते हैं। जीभ पर अखंड अभिषेक की धार बहते रहती है। इस टेस्टर से हजारों तरह की चीजों को टेस्ट कर सकते हैं। तरह तरह के स्वरों को सुनने की क्षमता रखने वाले हमारे कान, हमारे शरीर में पचहत्तर प्रतिशत जल का संचय करने वाला अदृश्य टैंकर, शरीर में अनगिनत छिद्र रहने पर भी कोई एक छिद्र भी लीक नहीं करता। हाड़ मांस के नीचे रक्त कैसे बन जाता है ये भी हम कोई नहीं जानते। मस्तिष्क में अनगिनत रक्त वाहिनियां निरंतर अपना काम करते रहती है। मस्तिष्क हर पल हमें जैसा हुक्म देता है हम उसी तरह काम करते हैं। घड़ी की तरह टिक टिक कर धड़कने वाला हृदय ही हमें जीवित रखता है। शरीर में हजारों तरह के जोड़, फिर भी कहीं एक टांका भी नजर नहीं आता। नाक के छिद्रों से श्वास लेने और छोड़ने की प्रक्रिया के साथ साथ तरह तरह की सुगंध और दुर्गंध को भी इन छिद्रों से ही महसूस किया जाता है। कई तरह की संवेदनाओं को महसूस कराने वाली हमारी त्वचा, हमारे शरीर को महत्वपूर्ण अंग पेट की भी रचना बड़ी ही अजीब है। जितना खाना पचाना है उतना पचाना, बाकी बाहर निकाल देना। वाह रे प्रभु, क्या शरीर की संरचना की है। एक मामूली साइकिल को ज़्यादा चलाया जाए तो उसके टायर घिस जाते हैं। खड़ा करने के लिए स्टैंड की ज़रूरत होती है, पर हम बिना किसी स्टैंड के कैसे खड़े हो जाते हैं। जीवन भर चलने पर भी हमारे पैरों के तलवे घिसते नहीं। ज्ञान, ध्यान, संगीत, शांति, स्मृति, विवेक शक्ति प्रदान करने वाले अद्भुत आर्किटेक्ट को हृदयपूर्वक कोटि कोटि प्रणाम करते हुए प्रणाम कर यह प्रार्थना करते हैं, हमारा एक पल भी बेकार न जाए। हर पल सत्कर्म, प्रभु स्मरण, चिंतन, मनन और परोपकार करे, अपने जीवन को धन्य बनाए। प्रतिदिन जागते ही प्रभु स्मरण करना और धन्यवाद देना कभी न भूले।